आज से दो दिन पहले मैं एक वीडियो बनाया था कि Groww एप्लीकेशन से पैसा कैसे कमाएं। उसमें मैं आपको ये वाला स्क्रीनशॉट दिखाया था कि मैं एक दिन में पाँच हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, यहाँ तक दस दस हज़ार का प्रॉफिट मैं intraday trading से बनाता हूँ। और आपको वादा किया था कि मैं सिखाऊंगा कि किस तरीके से intraday trading मैं करता हूँ और कैसे प्रॉफिट बनता है। और यहाँ पे आज का मेरा प्रॉफिट देख सकते हैं कि ये मेरा प्रॉफिट अभी चल रहा है। ये प्रॉफिट ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। तो कैसे intraday trading करना है, अगर आप नए हैं तो किन किन बातों का ध्यान में रखना है, कैसे लॉस से बचा जाता है और कैसे हमेशा प्रॉफिट पे ही जाया जाता है। यहाँ पे दोस्तों मैं प्रॉफिट पे कम बात करूंगा, लॉस पे ज़्यादा बात करूंगा। प्रॉफिट चाहे दस हज़ार का हो, पाँच हज़ार का हो, चाहे दो सौ रुपये का प्रॉफिट क्यों ना हो, लेकिन हमें लॉस नहीं होना चाहिए। जब आपके पास लॉस नहीं होगा, आपका लॉस नहीं होगा तो हमेशा प्रॉफिट ही बनेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको सभी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में सिखाऊंगा। तो अगर आपके पास टाइम है तभी इस वीडियो को देखिए, जल्दबाजी में इस वीडियो को नहीं देखिएगा। आधा अधूरा देख करके intraday trading करेंगे, आपका सारा पैसा डूब जाएगा। सबसे पहले आपको सही नॉलेज लेना है, जो मैं आज इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। ये मेरे साढ़े चार साल का एक्सपीरियंस है जो कि आपके साथ शेयर करूंगा। और यहाँ पे सभी प्रॉफिट देख सकते हैं और इसी तरीके से आप भी प्रॉफिट बनाएंगे। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए चलिए मैं Groww एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। अब Groww एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा और यहीं से हम intraday trading करते हैं। intraday trading करने का कई पार्ट है। तो यहाँ पर देखिए किस लेवल में है, इसको लेवल बाई बांटा जाता है। तो अगर आप पहले लेवल पे हैं, पहले लेवल पे वो लोग आते हैं जिनको कुछ भी नहीं पता, पहली बार यहाँ पे ट्रेडिंग करने वाले हैं, तो वो हमेशा अगर आप नए हैं तो इसी में कीजिएगा। या फिर आप intraday trading के बारे में दस परसेंट पंद्रह परसेंट जानते हैं तब भी आपको निफ्टी फिफ्टी में ही करना है। इसके अलावा आप बैंक निफ्टी में कर सकते हैं, किसी भी अलग स्टॉक में आप यहाँ पे कर सकते हैं। ट्रेडिंग में तीन चार बातें ध्यान रखिएगा कि आपके पास अमाउंट कितना है। अगर आप किसी स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो इसमें आपको ज़्यादा पैसों का ज़रूरत होता है, तो हमें ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है। अगर आप नए हैं तो ज़्यादा पैसा नहीं लगाएंगे। इसके अलावा अगर आप बैंक निफ्टी में भी करते हैं, इसमें भी आपको ज़्यादा पैसा लगाना होता है। तो कभी भी अगर आपका सैलरी पंद्रह हज़ार रुपया है तो उसमें से चार हज़ार रुपया ही आपको intraday trading में लगाना है। अगर उस पैसे से अगर आप बढ़ा पाते हैं तब आपको ट्रेडिंग करना है। अगर वो पैसा डूब जाता है, लॉस होता है, तो आपको intraday trading नहीं करना है। इसके अलावा कुछ और भी बातें हैं जो कि वीडियो के बीच बीच में मैं आपको बताते रहूँगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है लॉस से बचने के लिए। तो अब हम सीखें कि यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में कैसे हमें intraday trading करना है कम अमाउंट में, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका ग्राफ है, ये इसका ग्राफ है। हमें ग्राफ को समझना होता है कि कब मार्केट ऊपर जाएगा और कब मार्केट नीचे आएगा। तो यहाँ पर देखिए एक सर्कल दिखेगा, ये वाला दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कैंडल बनता है।
कैंडल को बनावट को देख करके भी हम पता करते हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर मार्केट नीचे आएगा। तो कैंडल आपको समझना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो कैंडल समझने में काफ़ी समय लगता है, तो ये आपको नहीं बताऊंगा मैं, मोटी-मोटी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे कैंडल को देख सकते हैं, इसको जज कर सकते हैं। अब यहाँ से हम एक बार बैक आएँ तो कभी भी निफ्टी 50 पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ दिखेगा। यहाँ पे दिखेगा ऑप्शन चैट, ट्रेडिंग करने के लिए इस पर हम क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आता है एक्सपायरी डेट। काफ़ी सारे लोगों को पता भी नहीं होगा कि एक्सपायरी डेट होता क्या है। तो जब भी हम यहाँ पे कोई भी शेयर बाय करते हैं या फिर कोई भी अलॉट यहाँ पे हम बुक करते हैं तो उसका एक्सपायरी डेट होता है। तो एक्सपायरी डेट हमेशा वीरवार को होता है निफ्टी 50 की। अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो बुधवार को, और यहाँ पे अगर हम निफ्टी 50 में बात करें तो ये बृहस्पतिवार को। तो यहाँ पे डेट देख सकते हैं कि आज मंगलवार है और 13 तारीख है, ठीक है। तो मंगलवार 13 तारीख, बुधवार 14 तारीख और 15 तारीख बृहस्पतिवार को ये एक्सपायर होगा। तो अगर आप खरीदेंगे और अगर इसको नहीं बेचते हैं तो ये ऑटोमेटिक एक्सपायर हो जाएगा और आपका सारा का सारा पैसा डूब जाएगा। तो एक्सपायरी डेट से पहले आपको बेचना होता है हर हाल में, ठीक है। अगर एक्सपायरी डेट के समय अगर ये शेयर ऊपर रहता है, इधर रहता है, तो कुछ पैसे बच जाएंगे, लेकिन अगर इसके नीचे आ जाता है तो ये बिल्कुल जीरो जीरो हो जाएगा। शाम को आपको एक भी रुपया नहीं मिलेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। समय टू समय आपको चीज़ें क्लियर होते जाएगा। अभी वीडियो को ध्यान से देखिएगा पहले, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझ लिए एक्सपायरी डेट। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है कॉल प्राइस और यहाँ पे ऑप्शन आता है पुट प्राइस। अब इसमें हमें कौन सा बाय करना है, कॉल प्राइस या फिर पुट प्राइस। तो कभी भी देखिए, जब भी शेयर मार्केट ऊपर जाएगा, जब भी शेयर मार्केट हमें लगता है कि ऊपर जाएगा, तब हमें कॉल प्राइस में बाय करना है। अब कॉल प्राइस में ये है इन द मनी और ये है आउट ऑफ द मनी, ठीक है। और पुट प्राइस में ये है इन द मनी, नीचे वाला इन द मनी, और ये है आउट ऑफ द मनी. तो जब भी मार्केट ऊपर जाएगा तो हमें कॉल प्राइस के तरफ का हमें इन द मनी में से बाय करना है, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो एक बार यहाँ से मैं बैक आता हूँ। तो यहाँ पर देखिए अभी भी यहाँ पे जो ग्राफ है ये ऊपर जा रहा है, तो हमें क्या खरीदना है, कॉल प्राइस के in the money, call price में हमें इन द मनी बाय करना है। और कभी भी अगर लगता है कि मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है तो हमें पुट प्राइस की तरफ का बाय करना है इन द मनी, ठीक है। तो अभी क्या है, मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है, मार्केट ऊपर जा रहा है तो हम इन द मनी खरीदेंगे कॉल प्राइस में, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया कॉल प्राइस और पुट प्राइस, ठीक है। मार्केट ऊपर जाएगा तो इधर का बाय करना है और मार्केट जब गिरेगा तो इधर का बाय करना है, ठीक है, क्लियर हो गया। यहाँ पर देखिए एक सर्कल बीच में आपको दिख रहा होगा, ये पट्टी, जो कि हमें लाइव मार्केट बताता है कि मार्केट कितना अंक बढ़ा और कितना अंक गिरा। तो इसको देख करके हम पता करते हैं, यहीं पे बार-बार हमें आगे पीछे नहीं करना होता है, ठीक है, यहीं पे सारी चीज़ें देखते हैं। तो यहाँ पे सभी चीज़ें अगर क्लियर हो गया तो हम आएंगे बैक। उसके बाद अब हमें इसमें पैसा ऐड करना होगा। तो पैसा ऐड करने के लिए यहाँ प्रोफाइल पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा पैसा दिखेगा।
तो अगर आपके पास पैसा ऐड नहीं है तो ऐड मनी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने बैंक से या फिर यूपीआई से किसी से भी पैसा ऐड कर सकते हैं और पैसा यहाँ पे आ जाएगा। और पैसा ऐड है तो इसी से हम ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद मार्केट का चाल यहाँ पे देख सकते हैं, ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ ऑप्शन चैन पर क्लिक करेंगे। ऑप्शन चैन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कॉल प्राइस में हमें इन द मनी में से कोई भी हमें बाय करना होगा। अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि इसमें मेरे को पोजीशन बनाना हो तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए निफ्टी फिफ्टी ये इस तरीके का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसको बाय करने से पहले सभी चीज़ें आपको समझ लेना है। इसका आप यहाँ पे चाल देख सकते हैं कि किस तरीके से अभी लो हो रहा है। एक बार स्क्रॉल करके यहाँ से नीचे आएंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर देखिए अभी इसके बायर कितने हैं, उनतालीस चालीस परसेंट और सेलर कितने हैं, साठ परसेंट। तो इसका चांस है कि हमेशा ये डाउन होगा, ये बढ़ेगा नहीं। कैसे हमें पता चलता है? तो ध्यान रखिए कि जब भी मार्केट में कोई भी चीज़ आता है और ख़रीदने वाले ज़्यादा हों तो वहाँ पे उसका रेट बढ़ जाता है, और ख़रीदने वाला कोई नहीं है तो वो तो मतलब कबाड़े के भाव बिकेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ख़रीदने वाले कम है तो इसका रेट बढ़ेगा नहीं। तो हमें ऐसा चुनना है जिसमें ख़रीदने वाले ज़्यादा हों और सेल करने वाले कम हों। तो यहाँ पे चलिए मैं कोई और देख लेता हूँ, तो उस पर मैं क्लिक करूँगा और इस तरीके से मैं बैक करके देखूँगा। तो इसको देखिए चौवन परसेंट बायर हैं और चौवालीस परसेंट सेलर है, मतलब पचपन छप्पन परसेंट मतलब यहाँ पे खरीद रहे हैं, तो इसका रेट बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और यहाँ पे ये लोग सेल कर रहे हैं तो इसका रेट मतलब गिरेगा। तो कभी भी खरीदने वाले ज़्यादा हों उसी को आपको खरीदना है, ठीक है। तो अब पोजीशन कैसे बनाना है इसमें, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमें ऑप्शन दिखेगा बाय का, ठीक है। बाय पर क्लिक करेंगे। अब बाय पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये इसका करंट प्राइस चल रहा है एक सौ नब्बे रुपया, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन आएगा डिलीवरी और यहाँ पे आएगा इंट्राडे। काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि जब भी हम ट्रेडिंग करते हैं तो एक ही दिन में सेल हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप डिलीवरी में बाय करते हैं तो इसको होल्ड करके आप रख सकते हैं, कब तक, बृहस्पतिवार तक। तो यहाँ पे हमेशा आपको कोशिश क्या करना है कि आज खरीदा और आज ही बेच दे, ठीक है। तो बृहस्पतिवार के दिन आपको ना ही खेलना है, ना ही आपको खरीदना है, ना ही बेचना है। intraday trading से दूर रहना है। बृहस्पतिवार दिन आप अपने दिल में लिख करके रख लीजिएगा, दिमाग में लिख करके रख लीजिएगा, उस दिन हमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें समझ गए। उसके बाद यहाँ पे आता है मार्केट प्राइस में बाय करेंगे या फिर इसे जो प्राइस चल रहा है इस प्राइस में। तो मार्केट प्राइस अगर आप बाय करते हैं तो जो प्राइस चल रहा है इसी में बाय हो जाएगा, लेकिन मैं चाहूँ कि इसमें लिमिट लगा दूँ तो यहाँ मार्केट वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिमिट लग जाएगा। यहाँ पे लिमिट लगा सकते हैं। अभी 190 चल रहा है, लेकिन मेरे को लगता है कि 185 पे मैं बाय करना चाहता हूँ तो 185 लगा करके छोड़ देंगे। तो यहाँ पे ए टू जेड चीज़ें आप समझ गए। अगर कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो comment करके पूछिएगा, बल्कि वीडियो को आप दो बार देखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए मैं इसमें पोजीशन बनाना चाहता हूँ। वैसे मेरे को इसमें पोजीशन बनाना था लेकिन मेरे पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो मैं इसमें बनाऊंगा, ठीक है। तो जस्ट इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसका करंट प्राइस चल रहा है, एक लॉट का एक सौ एक रुपया चल रहा है। तो कभी भी यहाँ पे लिमिट लगा करके खरीदना है, मार्केट प्राइस पे आपको नहीं खरीदना है। तो कभी भी इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से लिमिट लग जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे लिमिट का अमाउंट चूज करेंगे, कितना पे बाय करना चाहते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे संतानवे रुपये में बाय करना चाहता हूँ, जब संतानवे रुपया गिर करके ये आएगा ये वाला, तब ये ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। तो कभी भी आपको लिमिट लगा करके ही बाय करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे संतानवे रुपया सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहीं पे नीचे ऑप्शन दिखेगा बाय का, बाय पर क्लिक करेंगे, वन क्लिक में ये बाय हो जाएगा। उसके बाद यहाँ डन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये दिखने लगेगा यहाँ ऑर्डर में, ठीक है। हम यहाँ ऑर्डर में आएंगे, ठीक है। तो ऑर्डर में इसका हम संतानवे में बाय किए हैं और अभी इसका प्राइस क्या चल रहा है, एक सौ एक रुपया। तो जब गिर करके संतानवे रुपया पे आएगा तो ये ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। मार्केट प्राइस पे बाय करते हैं तो कई बार क्या होता है कि एक सेकेंड में ही दो रुपया तीन रुपया ऊपर चला गया, तो क्लिक करते भर में आपको एक सौ एक में आप बाय करना चाहते हैं, एक सौ पाँच रुपये में बाय हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ तो सेकेंडों में ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। अगर आप कभी भी खरीदते हैं और कम रेट पे खरीदते हैं और इसका रेट लगातार बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, नीचे नहीं आ रहा है, तो इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। वैसे मैं मॉडिफाई नहीं करूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि सभी चीज़ें बताऊं। तो कभी भी इसी पर आपको क्लिक करना है। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आएगा ऑर्डर डिटेल का और यहाँ पे ऑप्शन आएगा मॉडिफाई का। मॉडिफाई पर क्लिक करके संतानवे से अंठानवे, निन्यानवे, सौ ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि सभी चीज़ें आपको पता चले, लेकिन मैं यहाँ पे मॉडिफाई नहीं करूँगा। संतानवे मेरा लगा है, अंठानवे तक आ रहा है, ठीक है, थोड़ा सा नीचे आएगा, ये बाय हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए संतानवे को टच कर गया और ये बाय हो गया। तो अब आपको कहाँ पे दिखेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा पोजीशन का, पोजीशन पर क्लिक करेंगे। अब पोजीशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा प्रॉफिट यहाँ पे दिखने लगेगा। कितने का दिख रहा है, दो सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया। यहाँ पे ये अंक जैसे जैसे ऊपर जाएगा तो ये प्रॉफिट बनेगा दो सौ पंद्रह रुपया। ये मैं आपको शुरू में दिखाया था, तो ये मेरे को सात सौ सत्रह का प्रॉफिट बना, ये दो सौ पंद्रह, दो सौ बीस, ये ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ देर वेट करेंगे और यहाँ पे ज़्यादा देर आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, दस से पंद्रह मिनट के अंदर इसको सेल करके आपको बाहर निकल जाना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीन सौ सत्ताईस, साढ़े तीन सौ, जैसे ही चार सौ, पाँच सौ रुपया होगा मैं इसको सेल करके निकल जाऊंगा। सेल करने के लिए यहाँ पे देखिए कभी भी ध्यान रखिएगा कि कभी भी ट्रेडिंग करना है तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा, चाहे मेरे को भले लॉस भी क्यों ना हो जाए। यहाँ पे थोड़ा जल्दबाजी का चीज़ें होता है, तो कभी भी देखिए इस पर हमें स्टॉप लॉस लगाना होता है, प्रो मतलब लॉस से बचने के लिए। तो इस पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको दिखेगा यहाँ पे एक option add stop loss and target price, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब मान लीजिए कि संतानवे में खरीदे हैं तो ये पूछेगा कि कितना लॉस सहना चाहते हैं। मैं यहाँ पे जैसे अपने कैपेसिटी के ऊपर होता है, चलिए मैं अस्सी रुपया आएगा तो ये नीचे गिर करके आएगा तो ये सेल हो जाएगा। उसके बाद यहीं पे ऑप्शन आएगा टारगेट प्राइस कि संतानवे में तो खरीदे हैं, कितना ऊपर जाएगा तो सेल करना चाहते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जोड़ सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं एक सौ दस यहाँ पे ऐड कर दूँ, ठीक है, एक सौ दस इस तरीके से मैं ऐड कर दिया एक सौ दस।
तो गिर करके आएगा अस्सी रुपया, ठीक है। यहाँ पे समझिए, गिर करके अगर अस्सी रुपया आएगा तब भी सेल हो जाएगा और बढ़ करके 110 टच करेगा तब भी सेल हो जाएगा। मतलब ऑटोमेटिक चीज़ें हो जाएगा, आपको कुछ करने का जरूरत ही नहीं। आपको ना ही ज़्यादा लॉस होगा और ना ही ज़्यादा प्रॉफिट। ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में पड़ेंगे तभी लॉस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको कर देंगे, उसके बाद सेल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए ये ऑर्डर कंफर्म हो गया, ठीक है। ऑर्डर यहाँ पे लग गया अस्सी और एक सौ दस में, ठीक है। अब ऊपर नीचे कहीं भी जाए इसको टच करें, यहाँ पे ये सेल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे मान लीजिए कि हम स्टॉप लॉस लगा दिए हैं, उतना टच करेगा तो सेल होगा। लेकिन अगर हमें लगता है कि जैसे मान लीजिए कि हम 110 पे लगाए हैं और 108 ही चला जाता है और मैं चाहता हूँ कि इसको सेल कर दूँ क्योंकि क्या पता 10 जाए या ना जाए, ऊपर से नीचे आ जाए, ठीक है, तो आप खुद भी सेल कर सकते हैं। जस्ट यहाँ एग्जिट पर क्लिक करेंगे तो अभी इसका मैं वेट करता हूँ, यहाँ पे एग्जिट का ऑप्शन आएगा, एग्जिट पर क्लिक करके एग्जिट कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी बाय किए होंगे तो एक तो पहले से ही सेल है और एक अभी करंट चल रहा है, इसका प्राइस ऊपर नीचे हो रहा है, मतलब ये चल रहा है, तो इस पर क्लिक करके सेल कर सकते हैं। चलिए मैं कुछ देर वेट करता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए मैं फिर से कुछ देर वेट किया, 330 का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। चलिए यहाँ पे एक ही अभी चल रहा है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा बाय का, आप और भी बाय कर सकते हैं, 50 क्वान्टिटी है और एग्जिट होना चाहते हैं तो एग्जिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारा प्रॉफिट अभी दिख रहा है 300 प्लस हमारा प्रॉफिट चल रहा है। एग्जिट पर मैं क्लिक करता हूँ। जस्ट यहाँ पूछेगा आप लिमिट लगाना चाहते हैं तो लिमिट वगैरह भी लगा सकते हैं, लेकिन जब सेल करना हो तो आप लिमिट भी लगा लीजिए, लेकिन कई बार लिमिट लगाने के चक्कर में ऊपर नीचे हो जाता है। तो मैं तो कहूँगा कि मार्केट प्राइस पे ही वन झटके में ही आप इसको सेल करके बाहर हो जाइए। यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल हमारा सेल हो गया, सेल ऑर्डर कंप्लीटली, यहाँ पे ऑर्डर सेल हो गया। अब डन पर मैं क्लिक करता हूँ। अब डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना प्रॉफिट देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये है चार सौ बयालीस रुपये का अभी का प्रॉफिट और सात सौ सत्रह जो था शुरू में ये था, तो ये हमारा आज का ये प्रॉफिट है। और मैं इसको ऐसे स्वाइप करके भी दिखा देता हूँ, कहीं कहेंगे ऐसा तो नहीं कि स्क्रीनशॉट कहीं का लगा दिया, ऐसे स्वाइप करके देखिए, स्वाइप करके, ठीक है। ऑर्डर पर मैं क्लिक करता हूं तो ऑर्डर में भी दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए संतानवे में हम लोग खरीदे थे और एक सौ पाँच रुपया पचासी पैसा पर हम बेच के बाहर हो गए हैं, ठीक है। और पहले वाले में मैं अंठानवे में खरीदा था और एक सौ बारह हुआ, सेल करके मैं यहाँ से निकल गया। तो दोस्तों ये तरीका है, इस तरीके से ट्रेडिंग किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों जब भी आप ट्रेडिंग करेंगे और यहाँ पे जैसे मेरे को ग्यारह सौ साठ रुपया प्रॉफिट बन गया और आप सोचेंगे कि चलो और मैं प्रॉफिट बना लेता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ऐसा गलती नहीं कीजिएगा, जब आपका प्रॉफिट हो गया उतना लेकर के आप बाहर जाइए। अब आपको यहाँ पे देखना ही नहीं है मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है, यहाँ पे कुछ मत देखिए, देखेंगे तो लालच लगेगा और जो कमाए हैं वो भी गंवा देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से option trading किया जाता है। तो जो चीज़ें मैं आपको समझाया, क्या आपको ये समझ में आया? आप कितना सीख पाए मेरे को comment करके जरूर बताइएगा। और अगर आप इस वीडियो से कुछ भी सीखे हैं तो दोस्तों इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके जीवन में मैं बहुत कुछ सिखाने वाला हूं और मेरे थ्रू सीख करके आप भी पैसा कमाएंगे। मैं म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करना एक डिटेल में वीडियो लाने वाला हूं कि कैसे इन्वेस्ट करके आप लाखों रुपया को करोड़ों में बदल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप option trading कर सकते हैं, प्रॉफिट बना सकते हैं।